नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जूनियर एडेड में पूछे गए मैथ के प्रश्नों को सॉल्व कराएँगे। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 111 लिखा हुआ है, यदि संलग्न चित्र में पी ए पी बी वृत्त की स्पर्श रेखाएँ हैं और एंगल ए पी बी बराबर 30 डिग्री है तो एंगल ए क्यू बी का मान क्या होगा। अब देखिए यहाँ पर एंगल ए क्यू बी यानी इसका मान पूछा गया है, ठीक है ना। तो ध्यान से देखिए, ये एंगल अगर आपका 30 डिग्री है तो ये वाला एंगल आपका कितना हो जाएगा, तो देखिए इनके आमने सामने चतुर्भुज बनाएगा ना, तो चतुर्भुज के आमने सामने कोण कितना होता है, तो आप कहेंगे 180 होता है। यहाँ पर 30 है, इसका मतलब ये 150 रहा होगा, है ना। और यहाँ पर ऑलरेडी देखिए यहाँ पर स्पर्श रेखा में 90 डिग्री कोण बनाता ही है, 90 90 इधर भी 180 हो गया, तो चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल 360 होता है, आप जानते हैं। जब दोस्तों ये 150 है तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक वृत्त के अंदर केंद्र पर कोण बन रहा है, ठीक है ना। एक ही आप ये चाप को देखिए, ये एक ही चाप पे कोण बन रहा है, इसी चाप पे परिधि पे भी बन रहा है, तो इसका कोण क्या होता है, आधा होता है। तो आपने पढ़ा होगा कि केंद्र कोण जो होता है परिधि कोण का दुगना होता है, या परिधि कोण केंद्र कोण का आधा होता है, तो 150 का आधा कितना हो जाएगा, 75 डिग्री। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, 75 डिग्री होगा। जिन्होंने 75 डिग्री किया है बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए एक हमारा प्रायिकता का प्रश्न पूछा गया था, एक पासे को एक बार फेंकते हैं, चार से बड़ी संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता अगर एक बटा तीन है तो चार के बराबर अथवा चार से छोटी संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता कितनी होगी। देखिए बहुत सिंपल सवाल था, चार से बड़ी का नंबर का दिया हुआ है प्रायिकता, इससे छोटा पूछा गया है, तो देखिए इससे छोटा और बड़ा यानी दोनों की प्रायिकता का टोटल सम एक होता है ना, इसको एक में से आपको माइनस कर देना है, बस एक माइनस एक बटा तीन कर देंगे ना तो आपका आंसर आ जाएगा दो बटा तीन, जो कि सिंपल क्वेश्चन था। ऑप्शन नंबर चौथा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, यहाँ पर देखिए पूछा गया था तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त के अंदर बने सबसे बड़े त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा। तो देखिए सबसे पहले आपको एक अर्धवृत्त इस तरीके के बना लेना है, ठीक है ना, और यहाँ पर सबसे बड़ा त्रिभुज मान लेते हैं, चलो यही बन गया है, ठीक है ना, ये सबसे बड़ा आपका क्या हो गया, त्रिभुज बन गया है। इसका क्षेत्रफल पूछा गया है। वैसे देखिए डायरेक्ट इसको अगर आप याद रख सकते हैं कि अर्धवृत्त के अंदर जो त्रिभुज बनता है उसका क्षेत्रफल क्या होता है, आर स्क्वायर होता है। कितना होता है, आर स्क्वायर होता है। तो इसका रेडियस कितना, तीन है ना, तो इसका तीन के स्क्वायर कर देंगे नौ। इस तरीके से आपका निकाला जाता है। वैसे भी आप देखिए यहाँ पर अगर मान लीजिए इसकी त्रिज्या अगर तीन है तो पूरा व्यास यानी डायमीटर कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर जो इसकी हाइट होगी मैक्सिमम तीन नंबर तक जा सकती है, जो इसकी त्रिज्या के बराबर होगी। अब फार्मूला लगाओगे one by two base into height, तो यहाँ पर छः गुणे तीन कर दोगे ना, तो इस तरीके से भी आप लगा सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, तो नौ आ जाएगा। ये आप डायरेक्ट याद रखिए, अर्धवृत्त के अंदर बने सबसे बड़े त्रिभुज का क्षेत्रफल आर स्क्वायर होता है, यानी त्रिज्या अगर दिया है उसी का स्क्वायर कर देंगे, आपका आंसर गया था। यदि इस तरीके से लिखा हुआ है एक्स का मान एक से बड़ा है लेकिन दो से छोटा है, इसका मान क्या होगा। देखिए ऐसे प्रश्नों को आप बहुत आसान तरीके से लगा सकते हैं। इस तरीके से आपका बना हुआ था एक्स अब प्लस टू रूट एक्स माइनस वन। घातांक करनी अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा तो कर लेंगे। इसमें आप ऐसा करिए, इसमें से आप वन का मल्टीप्लाई कर दीजिए, कोई दिक्कत है नहीं। अब इसी का आप रूट का ये जो बना है ना, तो इसी का आपको क्या करना है, इसी का रूट ले लेना है। कहने का ये मतलब है, पहले तो देखिए रूट तो आप लगाएंगे ही, ये जो है हमारा रूट के अंदर है ना, तो इसको आप ऐसे लिखिए रूट एक्स माइनस वन और यहाँ पे लिखिए प्लस का वन, ठीक है ना, रूट वन लिखो कोई दिक्कत नहीं, इसका होल स्क्वायर कर दो। अब दोस्तों जब इसका होल स्क्वायर खोलोगे तो हंड्रेड परसेंट आपका यही नंबर आपका प्राप्त हो जाएगा। देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर होता है, तो रूट एक्स माइनस वन का स्क्वायर करोगे तो एक्स माइनस वन आएगा, प्लस का one, minus one plus one cut गया तो एक्स बचेगा, plus two root A B होता है तो two root x minus one into one, तो यही चीज़ आ जाएगी। तो कुल मिला के आपको ये बस ब्रेक करना आना चाहिए। ये घातांक करनी में पढ़ा, पढ़ाया हमने उसी का है ये। अब यहाँ पर भी ऐसे ही वन का मल्टीप्लाई कर दोगे तो इसको क्या लिख दोगे, इसको लिख दोगे आगे रूट पे ये भी रहेगा रूट, और यहाँ पे हमारा माइनस हो जाएगा, बस इतना सा अंतर रहेगा, एक्स माइनस वन और माइनस वन का होल स्क्वायर ये रहेगा। अब स्क्वायर ये कैंसिल हो जाएगा आपका, तो यहाँ पर देखिए क्या बचेगा हमारा, ये बचेगा रूट एक्स माइनस वन और प्लस का वन, और यहाँ पर प्लस का रूट एक्स माइनस वन और माइनस का वन, ये भी कट गया। रूट एक्स माइनस वन आपका बचेगा, ये रूट एक्स माइनस वन बचेगा, तो ये root x minus one root x minus one कितना हो जाएगा, two root x minus one, यानी इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा होगा। लेकिन जिनका पेपर है ये उन्होंने दो नंबर कराया किया है जो कि गलत है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा, चौथा वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर बार से रिलेटेड एक सवाल पूछा गया जो कि बहुत सिंपल है। 23.43 का बार लिखा हुआ है ना, इस टाइप का हमने क्वेश्चन बताया है कि पहले पूरा नंबर लिखिए तेईस तैंतालीस, जिसमें से बार लग, नहीं लगा है उसको माइनस कर देते हैं, तेईस में नहीं लगा है तेईस इसमें माइनस कर देंगे, आपका कितना आ जाएगा, इसको माइनस करेंगे तेईस सौ बीस आएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर दो नंबर पे बार लगा है तो दो बार नौ लिख देंगे, यानी इसका आंसर तेईस सौ बीस निन्यानवे हो जाएगा। सिंपल प्रश्न आया था। आगे बढ़ते हैं, देखो एक वर्ग के अंतर्वृत्त और परिवृत्त के क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। मान लो ये हमने एक वर्ग बना रखा है, ये क्या है, ये एक वर्ग है, ठीक है। अब इसके अंतर्वृत्त एक ये बना लो, ठीक है ना। तो इसकी त्रिज्या जो होती है, ये जो मान लीजिए अंतर्वृत्त ये बना है, ठीक है ना, अंतर्वृत्त है ये, ठीक है, टच करते हुआ जाएगा चारों भुजाओं को ये। तो इसकी जो रेडियस होगी, मान लो भुजा अगर ए है इसकी वर्ग की, तो अंतर्वृत्त में त्रिज्या भुजा का आधा हो जाता है, यानी ए बाई टू हो जाएगी, ठीक है ना, इसकी भुजा हो जाएगी। और यहाँ पर इसका निकालोगे तो इसका देखिए पूरा डायमीटर ऐसे निकाल लो, तो यहाँ पर इसकी ये निकालना है, ठीक है ना। ये देखो ये तो हमारा ए ए तो ये ए रूट टू हो जाएगा पूरा, और इसकी रेडियस निकालोगे तो A root two by two हो जाएगा, रूट टू आएगा। ये भुजा आ गया, टू से टू कट गया, एक से ए से कट गया, यानी वन इस टू टू, इनकी भुजाओं में ये रेशियो आ जाएगा। क्षेत्रफल पूछा गया है ना, भुजा स्क्वायर होता है तो वन रूट टू का स्क्वायर टू, यानी एक अनुपात दो हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा, तीसरा नंबर करेक्ट हो जाएगा। अब एक सौ सत्रह नंबर देखिए पूछा गया था, इसमें बताना है कि प्राप्तांक छात्रों की संख्या दी गई है। अब बोला गया था दस से अधिक तथा चालीस या चालीस से कम प्राप्तांक वाले छात्रों का प्रतिशत कितना होगा। परसेंटेज का है बट आपका इसमें थोड़ा सा ग्राफ टाइप का बना दिया गया है, सारणी टाइप का, लेकिन सिंपल है। देखो दस से अधिक, तो दस से अधिक पहले नंबर निकालिए छात्रों की कितनी है, तो दस से अधिक तो देखिए यहाँ से एक से दस है, दस से अधिक ये ये वाला हो गया, और चालीस या चालीस से कम यानी ये ये यानी छः चार दस तीन तेरह, यानी टोटल तेरह होंगे, दस से अधिक चालीस या चालीस से कम। और टोटल यानी सबको जोड़ के नीचे रखेंगे तो यहाँ पर कितना आएगा, दो चार दो छः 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 बारह तीन पंद्रह तीन अठारह दो बीस, बीस आ गया। परसेंटेज में पूछा गया हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, बीस पंचे सौ, यानी यहाँ पर आपका आएगा पैंसठ परसेंट। कितना आ जाएगा, पैंसठ परसेंट, जो कि इनका भी राइट आंसर आया हुआ है। देखो एक सवाल ये त्रिकोणमिति से पूछा गया था कि इसका मान क्या होगा, तो देखिए इसको आपको लगाना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर मान लो इसको ऐसा करते हैं, ये थीटा बराबर अगर हम मान लेते हैं, ठीक है ना, ये ए बराबर मान लो, अगर इसको ए बराबर मान लेते हो साइन इनवर्स पाँच बटे तेरह है, ठीक है ना, तो ये आपका साइन ए बराबर कितना आ जाएगा, साइन ए बराबर आ जाएगा पाँच बटे तेरह, ठीक है ना। अब इससे जब टेन की समकोण त्रिभुज इस तरीके से बना लोगे, मान लो लंब बटे कर्ण होता है, ये पाँच हो गया, तेरह हो गया, तो ये बारह आ जाएगा। इससे अब टेन की वैल्यू निकालोगे तो यहाँ पर आप टेन की निकालोगे तो टेन ए कितना आ जाएगा, टेन ए इसमें आ जाएगा पाँच बटे बारह, कितना आ जाएगा बारह। तो ए बराबर निकालोगे तो टेन इनवर्स पाँच बटे बारह आ जाएगा। तो यहाँ कुल मिला के इसको टेन में बदल लेना है। जब टेन में आप बदलेंगे तो टेन इनवर्स कितना आएगा, पाँच बटे बारह आएगा। इसी प्रकार कास वाले को भी बी मान लीजिएगा, इसको भी बदलिएगा तो इसमें भी टेन के उसमें निकालेंगे तो टेन इसको आया tan inverse four by three आएगा, कितना आएगा फोर बाई थ्री। अब यहाँ tan square A plus tan square B का फार्मूला क्या होता है आपने पढ़ा होगा, tan inverse A plus B यानी पाँच बटे बारह अब प्लस चार बटे तीन, ठीक है ना, ये होता है। अब वन माइनस पाँच बटे बारह इंटू चार बटा तीन, ठीक है ना। अब इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा टेन इनवर्स, सॉल्व कर लीजिएगा, सिक्सटी थ्री बाई सिक्सटीन होगा, जो कि राइट आंसर दूसरा वाला होगा, और इन्होंने साइन इनवर्स किया जो कि ये आंसर गलत है इनका। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा, दूसरा वाला करेक्ट हो जाएगा। इसको आप पूरा अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, एक चतुर्भुज की रचना करने के लिए न्यूनतम कितने स्वतंत्र आंकड़े की आवश्यकता होती है, तो इसमें आपके पांच आंकड़ों की जरूरत पड़ती है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर पहला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए बेहतरीन सवाल पूछा गया था एक, कि यहाँ पर पूछा गया था कि सबसे बड़ी नंबर क्या होगा, तो काफ़ी लोग इसका आंसर 0.9 लगा के आए, जो कि बिल्कुल गलत है, ठीक है ना। देखो कैसे लगाएंगे, यहाँ पर देखो 0.9 तो आपको ऐसे लिख ही लेना है, यहाँ पे लिखोगे तो 0.81 आएगा, इसको करोगे तो 0.729 आएगा, है ना, पॉइंट नाइन का क्यूब कर देंगे। ऐसा करें तो तीन डिजिट में है ना दशमलव, तो एक जीरो यहाँ बढ़ा लो, दो यहाँ बढ़ा लो। अब इसमें देखिए दशमलव में सबसे बड़ा नंबर आपको ये दिख रहा है, तो बहुत सारे लोगों ने इसी को टिक कर दिया, लेकिन इसको जब सॉल्व करोगे रूट जीरो पॉइंट नाइन को, तो इसकी वैल्यू पता है कितनी आएगी? इसकी वैल्यू दोस्तों सॉल्व कर लीजिएगा जीरो पॉइंट नाइन, इसकी वैल्यू होती है पॉइंट नाइन फोर एट और समथिंग होती है। अब यहाँ पर दशमलव के तीन अंक तक ले रहे हैं तो इसको भी तीन अंक तक लेंगे तो सबसे ज़्यादा वैल्यू इसकी आएगी। तो इसका जो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा, दूसरा वाला हो जाएगा, ठीक है ना। इसको आप निकाल लेंगे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके दोस्तों आज हमने आपके दस सवाल कंप्लीट करा दिए हैं, इसमें से चालीस सवाल थे, बाकी के सवाल जो हैं अगले वीडियो पे कवर करेंगे। इसके अलावा किसी सवाल में आपको फिर भी कोई डाउट अगर आता है तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।